नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं Comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, manoj comics की इस शानदार कॉमिक्स को शुरू करते हैं, जिसका नाम है kismat ka lekh। आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है। ओके, देख सकते हैं। तो चलिए इसकी शानदार स्टोरी को हम शुरू करते हैं। राजस्थान के एक छोटे से गांव बीसलगढ़ का मुखिया था भैरव सिंह। आज मुखिया भैरव सिंह बहुत खुश था। विवाह के ठीक पंद्रह वर्ष पश्चात उसकी पत्नी रामाबाई ने एक पुत्र को जन्म दिया था, जिसके उपलक्ष्य में भैरव सिंह ने गांव के सारे लोगों को दावत दी थी। मुखिया जी बधाई हो, भगवान करे आपका बेटा सदा प्रसन्न रहे। काका, ये सब आप ही के आशीर्वाद का फल है, वरना मैं तो संतान की ओर से निराश ही हो चला था। मुखिया जी, किसी ने सही कहा है कि भगवान के घर देर है पर अंधेर नहीं है। दावत खाकर सबने मुखिया भैरव सिंह के नवजात शिशु को आशीर्वाद दिया और अपने अपने घर चले गए। तब प्रसन्नता में डूबा हुआ भैरव सिंह अपनी पत्नी रामाबाई के पास पहुंचा। कैसा चांद सा बेटा है हमारा, ये बिल्कुल आप पर गया है स्वामी। रामाबाई, अपने खानदान की रीति के अनुसार हम कल सुबह अपने बेटे को लेकर मां दुर्गा के मंदिर में उनका आशीर्वाद लेने जाएंगे। ये आपने खूब याद दिलाया स्वामी, बड़े दिन बाद मां दुर्गा के मंदिर में जाने का शुभ अवसर आया है। दूसरे दिन भैरव सिंह रामाबाई और नवजात पुत्र को साथ लेकर दुर्गा मां के मंदिर की ओर चल दिया। दुर्गा मां के मंदिर में पहुंचकर, देवी मां, मेरा बेटा आपके चरणों में पड़ा है, इसे आशीर्वाद दीजिए। अगले ही पल दुर्गा मां की मूर्ति के गले में पड़ी फूलों की माला में से एक फूल टूटकर शिशु के ऊपर गिरा। आहा, फूल गिराकर देवी मां ने अपना आशीर्वाद दे दिया है। आहा, भैरव सिंह भी प्रसन्न हो उठा। तभी भैरव सिंह, हमने तुम्हारे पुत्र को आशीर्वाद दे दिया है, बड़ा होकर ये किसी देश का राजा बनेगा। ओह देवी माँ, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? ये सच है भैरव सिंह, तुम्हारा पुत्र बहुत दयालु एवं बुद्धिमान बनेगा और अपनी इन्हीं खूबियों के कारण एक दिन राजा बनेगा। लेकिन, लेकिन क्या देवी माँ? भैरव सिंह, तुम्हारे पुत्र के भाग्य में सब कुछ है, लेकिन तुम दोनों के भाग्य में अपने पुत्र का सुख नहीं लिखा है। यह आप क्या कह रही हैं देवी माँ? भैरव सिंह, तुम्हारा पुत्र केवल पंद्रह वर्ष का होने तक ही तुम्हारे पास रहेगा, उसके पश्चात ये तुमसे बिछुड़ जाएगा। ओह, क्या हम इतने बदनसीब हैं देवी माँ? पुत्र का बिछोह हम कैसे सह पाएंगे? भैरव सिंह, तुम दोनों की किस्मत में ऐसा ही लिखा है। तब भैरव सिंह और रामाबाई देवी माँ के चरणों में गिरकर फूट फूट कर रोने लगे।
बुरी तरह रोते हुए भैरव सिंह ने देवी माँ से कहा, देवी माँ, पुत्र प्राप्ति के बाद मुझे इस बात का तो संतोष हो गया था कि कोई तो मेरी चिता को अग्नि देने वाला हुआ, लेकिन आपकी भविष्यवाणी ने मेरी इस आशा पर पानी फेर दिया है। बेटे के होते हुए भी हमारी चिता को अग्नि दिखाने वाला हमारे से दूर होगा। उफ, हम कितने बदनसीब हैं देवी माँ। देवी माँ, कम से कम इतनी कृपा तो करो कि मरने से पहले हम अपने बेटे का मुख देख सकें और हमारी चिता को हमारा बेटा ही अग्नि दे। इतना कहकर रोते हुए भैरव सिंह ने देवी माँ की प्रतिमा के चरण पकड़ लिए। भैरव सिंह की दयनीय दशा देखकर, उठो भैरव सिंह और मेरी बात ध्यान से सुनो। तब रोते हुए भैरव सिंह ने मुंह उठाकर देवी माँ की ओर देखा। भैरव सिंह, तुम्हारी दशा देखकर हमारा हृदय पिघल उठा है। हमने तुम्हारी बात मान ली है। तुम दोनों की मृत्यु के समय तुम्हारा पुत्र तुमसे चाहे कितनी भी दूरी पर क्यों ना हो, वो तुम्हारे पास अवश्य आएगा और उसी की बाहों में तुम दोनों का दम निकलेगा और तुम्हारा पुत्र ही तुम्हारी चिता को अग्नि दिखाएगा। अब तुम उठो और अपने घर वापस जाओ। ठीक है देवी माँ। तब भैरव सिंह ने अपने पुत्र को गोद में उठाया और अपनी पत्नी रामाबाई के साथ मंदिर से बाहर निकल गया। मंदिर आते समय तो मंदिर आते समय जो उत्साह उनके अंदर था वो अब समाप्त हो चुका था। भैरव सिंह ने अपने पुत्र का नाम जबर सिंह रखा था। वो अपनी पत्नी रामाबाई को दिलासा देता हुआ कहता, रामाबाई, जबर सिंह पंद्रह वर्ष तो हमारे पास रहेगा ही। इन पंद्रह वर्षों में हम इसे इतना प्यार देंगे कि दुख भूल कर भी इसके पास नहीं फटकेगा। लेकिन पंद्रह वर्षों के बाद हमसे बिछुड़कर जबर सिंह कैसे रह पाएगा? रामाबाई के इस प्रश्न को सुनकर भैरव सिंह निरुत्तर सा रह जाता था। भैरव सिंह सब कुछ भूलकर बड़े चाव से जबर सिंह का लालन पालन करने लगा। देखो रामाबाई, जबर सिंह के लिए हम सोने की कितनी सुंदर माला लाए हैं। भैरव सिंह जबर सिंह से कितना प्यार करते हैं। पुत्र के प्रति इनका इतना स्नेह देखकर मैं भी ये सोचकर भयभीत हो जाती हूँ कि पंद्रह वर्ष पश्चात जब जब्बर सिंह हमसे बिछुड़ जाएगा तो ये जब्बर सिंह को बिना कैसे रह पाएंगे। भैरव सिंह पशुओं का व्यापारी था। उसके पास बहुत सी भेड़ बकरियां और ऊंट थे। वो उन्हें शहर ले जाता और उचित मूल्य पर मुनाफा लेकर बेच आता। इस ऊंट की कीमत दस स्वर्ण मुद्राएं हैं। मैं दस स्वर्ण मुद्राएं देने के लिए तैयार हूं। भैरव सिंह जब भी पशुओं को बेचने शहर जाता, वहां से जब्बर सिंह के लिए नई नई वस्तुएं खरीद कर लाता।
इस प्रकार लाड़ चाव से पला जब्बर सिंह धीरे धीरे बड़ा होने लगा। जब वो दस वर्ष का हुआ, जब्बर सिंह जरा मेरे साथ तो आओ। चलिए पिताजी। तब भैरव सिंह जब्बर सिंह को पस, अपने पशुओं के बारे बारे की ओर ले गया। जब्बर बेटे, मैं आज इन ऊंटों को बेचने के लिए शहर जा रहा हूँ। आओ, जाने से पहले तुम्हें एक उपहार दूँ। उपहार? उपहार कैसा पिताजी? तब भैरव सिंह ने जब्बर सिंह का हाथ पकड़ा और ऊंटों के बीच से होता हुआ बाड़े के दूसरे छोर पर पहुँच गया। वहाँ ऊँट का एक छोटा सा बच्चा खड़ा था। जब्बर सिंह, ऊँट के इस बच्चे को देख रहे हो? बताओ कैसा है? बहुत सुंदर, बहुत प्यारा। जब्बर सिंह, आज से ऊँट का ये बच्चा तुम्हारा हुआ, यानी आज से तुम इसके मालिक हो। सच पिताजी? पिता की बात सुनकर जब्बर सिंह प्रसन्न हो उठा। वो ऊँट के बच्चे के पास गया और प्यार से उसके ऊपर हाथ फिराने लगा। ये देखकर, बेटा, यही वो उपहार है जो मैं तुम्हें देना चाहता था। आपका दिया उपहार मुझे बहुत पसंद आया है पिताजी। ऊँट के बच्चे को पाकर जब्बर सिंह जैसे निहाल हो गया। उसके उसने उसका नाम बीरू रखा। वो बीरू को घास चराने ले जाता, उसके शरीर पर हल्का फुल्का खुरेस मारता। इन कामों में उसके दिन मज़े से बीतने लगे। इस प्रकार धीरे धीरे पाँच वर्ष और बीत गए। भैरव सिंह का पशुओं का व्यापार दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की कर रहा था। एक दिन जब भैरव सिंह पशुओं को बेचने के लिए शहर जाने के लिए तैयार हुआ, पिताजी आप एक बार भी मुझे अपने साथ शहर नहीं ले गए। आज मैं आपके साथ शहर जाना चाहता हूँ। बेटा, मैं तो शहर व्यापार के सिलसिले में जाया करता हूँ, तो मेरे साथ शहर जाकर भला क्या करोगे? मैंने आज तक शहर नहीं देखा है, आपके साथ जाकर मैं शहर घूमना चाहता हूँ। बेटा, तुम्हें अपने साथ लिए मैं कहाँ कहाँ फिरूँगा और फिर रेगिस्तान का लंबा सफर तय करने के पश्चात ही शहर पहुँचा जा सकता है। रेगिस्तान की तपती हुई रेत और धूल भरी आंधी को तुम कैसे सहन कर पाओगे? भैरव सिंह ने जबर सिंह का लाख समझाया, पर वो शहर जाने की जीत पर ही अड़ा रहा। ये देखकर रामाबाई ने भैरव सिंह से कहा, स्वामी, जब जब्बर सिंह का शहर देखने का इतना ही मन है तो इसे साथ क्यों नहीं ले जाते? शहर घुमा फिरा कर इसे अपने साथ वापस ले आना। ठीक है, जब तुम दोनों माँ बेटे की एक ही राय है तो मुझे कोई एतराज नहीं है। तब जब्बर सिंह ने उत्साहपूर्वक शहर जाने की तैयारी शुरू की। उसने पानी की मस्के बीरू की पीठ पर ला दी और अपने पिता के साथ शहर की ओर चल दिया। भगवान दोनों बाप बेटों की यात्रा को सफल करना, राह में इन्हें किसी संकट का सामना ना करना पड़े।
ऊँट के काफिले के साथ दोनों तपते हुए रेगिस्तान में पहुँचे। उफ, बहुत गर्मी है पिताजी। बेटा, मैंने तो तुम्हें पहले ही मना किया था, तपते हुए रेत से बरसती हुई आग को सह पाना कोई हँसी खेल नहीं है। वे रेगिस्तान में जैसे तैसे आगे बढ़ ही रहे थे कि अचानक, ओह, सामने से धूल का बवंडर सा उठ रहा है, लगता है आंधी आने वाली है। सचमुच अगले ही पल तेज हवाएँ चलने लगी। साए साए, ओह, अब क्या होगा? जब्बर सिंह को धूल के गुब्बारे में फंसा देखकर भैरव सिंह ज़ोर से चिल्लाया, बेटा जब्बर सिंह, घबराना मत, हिम्मत करके ऊँट की पीठ से चिपट जाओ। इससे पहले कि जब्बर सिंह पिता के दिए निर्देश का पालन करता, हाय पिताजी बचाओ, जब्बर सिंह। जब्बर सिंह ऊँट सहित धूल के गुब्बारे के साथ उड़ता चला गया। अरे ये क्या हुआ, मेरे बेटे को धूल भरी आंधी उड़ाकर ले गई। भैरव सिंह घबराकर बेहोश ऊँट बेहोश होकर ऊँट पर से गिर पड़ा। बहुत देर बाद जब उसे होश आया, दूर दूर तक जब्बर सिंह और उसके ऊँट का नामो निशान नहीं है। ओह, अपने बेटे को अब मैं कहाँ ढूंढूं? ये सोचकर भैरव सिंह घुटनों में सिर देकर रोने लगा। तभी वहाँ आवाज गूंजी, भैरव सिंह क्यों नादानों की तरह रो रहा है? आज से पंद्रह वर्ष पहले मैंने तुमसे जो कहा था, क्या उसे तू भूल गया? तेरे बेटों को केवल पंद्रह वर्षों तक ही तेरे साथ रहना था, आज वे पंद्रह वर्ष पूरे हो चुके हैं। ये आवाज सुनकर भैरव सिंह चौंका। ओह, ये आवाज तो माँ दुर्गा की है। उसने चौंक कर गर्दन ऊपर उठाई। तभी भैरव सिंह, दुखी ना हो, तुझसे तेरे बेटे को अलग करने के लिए ही मैंने तेज आंधी चलाई थी। दिल को कड़ा करके उसकी जुदाई को सहन कर, इसी में तेरी भलाई है। ठीक है देवी माँ, इसके सिवा और कोई चारा भी तो नहीं है। फिर दुखी मन से भैरव सिंह ने ऊंटों के काफिलों को इकट्ठा किया और शहर जाने की बजाय वापस अपने घर की ओर चल पड़ा। उधर दूसरी ओर आंधी में उड़ता हुआ जब्बर सिंह दूर जा गिरा। घोर आश्चर्य, पृथ्वी पर इतनी तेजी से गिरने के पश्चात भी मुझे एवं वीरू को बिल्कुल भी चोट नहीं आई, ये क्या चक्कर है? जब्बर सिंह ने उठकर अपने कपड़े झाड़े और फिर अपने ऊँट वीरू को खड़ा किया। तत्पश्चात, पिताजी मेरे बारे में सोच सोचकर बहुत परेशान हो रहे होंगे, मुझे जल्दी से उनकी खोज करनी चाहिए। वो ऊँट पर बैठकर वहाँ से चलने को उगत हुआ ही था कि जब्बर सिंह, होनी को अनहोनी में बदलने की कोशिश ना कर, याद रख, अब अगर तू अपने पिता के पास वापस लौटा तो तेरे पिता के बुरे दिन आ जाएँगे, वो दाने दाने के मोहताज हो जाएगा।
ये सुनकर जबर सिंह चौंका, आप कौन हैं? अगले ही पल दुर्गा माँ उनके सामने प्रकट हुई। दुर्गा माँ, आप? हाँ बेटा, मैं। बेटा, अब अगर तुम अपने बाप के पास ना ही जाओ तो ठीक रहेगा। किस्मत के लिखे हुए को बदलने की कोशिश ना करो। ये सुनकर जब्बर सिंह रुआसा हो उठा। माँ, पिता के पास वापस ना जाऊं तो कहाँ जाऊं? उनके सिवा मेरा इस दुनिया में और कोई भी तो नहीं है। जब्बर सिंह, अब तुम छोटे बच्चे नहीं हो, मर्द हो, इसलिए एक मर्द की तरह अपनी मंजिल का रास्ता स्वयं ही चुनो। इतना कहकर दुर्गा माँ अदृश्य हो गई। तब देवी माँ ने ये कैसा आदेश दे दिया, मेरे बिना पिताजी और माँ की ना जाने क्या हालत हो रही होगी। जब उसकी समझ में कुछ नहीं आया तो वो एक दिशा की ओर चल पड़ा। मैं तो ये भी नहीं जानता कि कौन सी दिशा रेगिस्तान की ओर ले जाएगी और कौन सी शहर की ओर। दूसरी ओर जब भैरव सिंह वापस अपने घर पहुंचा, ये क्या, आप इतनी जल्दी वापस कैसे लौट आए? क्या शहर नहीं गए? जब्बर सिंह कहाँ है? रामाबाई की बात सुनते ही भैरव सिंह की आंखों से आंसू बहने लगे। ये देखकर रामाबाई का दिल बुरी तरह धड़क उठा। क्या बात है स्वामी, आप रो क्यों रहे हैं? जब्बर सिंह तो ठीक ठाक है ना? रामाबाई, जब्बर सिंह सदा के लिए हमसे बिछुड़ गया है। क्या? हाँ रामाबाई। तब भैरव सिंह ने जब्बर सिंह के बिछोड़ने का सारा वृत्तांत पानी पत्नी को सुनाया। सारी बात जानकर वो रोने लगी। ओह, तो दुर्गा माँ की भविष्यवाणी सच हो गई। फूलों में पला मेरा बेटा ना जाने इस समय रेगिस्तान में कहाँ भटक रहा होगा। रामाबाई, धीरज रखो, जो होना था वो हो गया। शायद इसी में जबर सिंह की भलाई थी। तुम्हें याद नहीं, देवी माँ ने कहा था कि हमसे बिछुड़कर जबर सिंह एक दिन राजा बनेगा। कहते कहते भैरव सिंह भी रोने लगा। उधर रेतीले रेगिस्तान में जब्बर सिंह सारा दिन भटकता रहा। इसी प्रकार भटकते भटकते रात घिर आई। ओह, थकान से सारा बदन चूर चूर हो रहा है। तभी अरे वो दूर किसका तंबू लगा हुआ है? लगता है वहां पर कुछ लोग हैं, मुझे उनके पास चलना चाहिए। ये सोचकर जब्बर सिंह ने ऊंट का मुंह उसी की ओर मोड़ दिया। दरअसल जो तंबू जबर सिंह ने देखा था वो डाकुओं का था। उस तंबू के बाहर बैठा डाकू अपने सरदार डाकू मोहर सिंह से कह रहा था, सरदार, राजा भाग सिंह के खजाने को लूटकर हमने इस रेगिस्तान में रुककर ठीक नहीं किया। यहाँ से भाग सिंह का राज्य जीवकपुर ज्यादा दूर नहीं है। भाग सिंह के सैनिक हमारी खोज में कभी भी यहाँ आ सकते हैं। दल्लू, तुम तो बेकार ही डर रहे हो। खजाना लूटने का पता तो उन्हें सुबह चलेगा, तब तक तो हम ना जाने कहाँ पहुंच चुके होंगे।
अभी वे इस प्रकार की बातें कर ही रहे थे कि अरे, वो ऊँट पर बैठा कौन आ रहा है? मुझे तो लगता है ये राजा भाग सिंह का कोई सैनिक है जिसे हमारा पता चल गया है। इसका मतलब तो ये है कि ये यहाँ पर अकेला नहीं आया होगा, इसके साथ और भी सैनिक होंगे। तब तो सैनिकों के पास आने से पहले ही हमें यहाँ से भाग जाना चाहिए। तब सरदार मोहर सिंह के आदेश पर डाकुओं ने लूटा हुआ माल ऊंटों पर लादा और जल्दी यहाँ से भाग चलो, वरना सैनिक हमें पकड़ लेंगे। तब सारे डाकू ऊंटों पर बैठकर वहाँ से भाग गए। तब तक जब्बर सिंह डाकुओं के काफी समीप पहुँच चुका था। मुझे देखकर ये लोग एकाएक भागने क्यों लगे? लगता है ये चोर उचक्के हैं, मुझे इनका पीछा करना चाहिए। ये सोचकर जब्बर सिंह ने वीरू को डाकुओं के पीछे दौड़ा दिया। चल वीरू, तेजी से दौड़ चल, आज तेरी चाल की परीक्षा है। जब्बर सिंह को अपना पीछा करते देख, साथियों ये सवार तो हमारे पीछे लग गया है, इसे मजा चखाना ही पड़ेगा, कहकर मोहर सिंह ने भाला तेजी से जब्बर सिंह जब्बर सिंह की ओर फेंका। मोहर सिंह का निशाना चूक गया और भाला जब्बर सिंह को ना लगकर वीरू के पेट में जा धंसा। आई वीरू! दर्द से बिलबिलाता हुआ वीरू रेत पर लेट गया और शीघ्र ही उसके प्राण पखेरु उड़ गए। तब क्रोध में भरे जब्बर सिंह ने आओ ना देखा न ताओ और वीरू के पेट से भाला निकाल लिया और निशाना बांधकर मोहन सिंह की ओर फेंका। हत्यारे, तूने मेरे प्यारे ऊँट को मारा है, मैं तुझे भी जीवित नहीं छोड़ूँगा। भाला सरदार मोहर सिंह की बाह को चीरता हुआ भूमि पर जा गिरा। आ! अरे सरदार घायल हो गए। मोहर सिंह ने पीड़ा से कहराते हुए घाव पर हाथ रख लिया और डाकुओं को और तेज भागने का आदेश दिया। कुछ ही देर में डाकुओं का कारवां जब्बर सिंह की आँखों से ओझल हो गया। अरे रेत पर दूर तक खून की बूंदों के निशान है, लगता है ये खून घायल डाकू का है। तब जब्बर सिंह ने दुखी हृदय से ऊँट पर दृष्टि डाली। बीरू, इस बूढ़ी घड़ी में भी तू मेरा साथ छोड़ गया। जब्बर सिंह उस तंबू में वापस लौट आया जिसे जल्दीबाजी में डाकू लगा ही छोड़ गए थे। अब ये रात मुझे इसी तंबू में रहकर गुजारनी होगी, सोचकर जब्बर सिंह तंबू में लेट गया। ना जाने कब उसकी आँख लग गई। दूसरे दिन वो ना जाने कब तक सोता रहा। तभी ए उठो। तब जब्बर सिंह ने कुलमुनाकर आँखें खोली। कौन हैं आप? बेटा, मैं जीवकपुर का राजा भाग सिंह हूँ। प्यास से गला सूखा जा रहा है, क्या पीने के लिए थोड़ा पानी मिल सकता है? ये सुनकर जबर सिंह ने सिरहाने रखी पानी की मसक उठाई और लीजिए राजन, इसका पानी पीकर अपनी प्यास बुझाइए।
राजा भाग सिंह को तेज प्यास लगी थी, अतः उसने जल्दी से जब्बर सिंह से पानी की मस्क ली और गट गट राजा भाग सिंह ने मस्क का सारा पानी पी लिया। पानी पीने के पश्चात, बेटा, इस तपते रेगिस्तान में हमारी प्यास बुझाकर तुमने हम पर बहुत बड़ा एहसान किया है। राजन, एहसान कैसा? ये तो मेरा कर्तव्य था। तब भाग सिंह ने अपनी उंगली से रत्न जड़ित अंगूठी निकाली और उसे जब्बर सिंह को देते हुए बोला, बेटा, इस समय तो मैं जरा जल्दी में हूँ, कल तुम हमारे राज्य जीवकपुर आना। इस अंगूठी को देख सैनिक तुरंत तुम्हें दरबार में हमारे पास ले आएँगे। जब्बर सिंह ने भाग सिंह से अंगूठी ले ली। तब जब्बर सिंह ने राजा भाग सिंह से पूछा, राजन, एक बात मेरी समझ में नहीं आई, इस तपते हुए रेगिस्तान में अपने राज्य से दूर आप क्या कर रहे हैं यहाँ? बेटा, कल रात डाकू मोहर सिंह के गिरोह ने हमारा राजकीय खजाना लूट लिया और हमारे नाम एक पत्र छोड़ आया कि यदि हम में हिम्मत है तो उसे पकड़ कर दिखाए। हमें विश्वसनीय सूत्रों से ज्ञात हुआ कि खजाना लूटकर वो अपने गिरोह के साथ उस रेगिस्तान की ओर ही भागा है। हम उसकी तलाश में इस रेगिस्तान में आए हैं। हमारे सैनिक भी इस रेगिस्तान में डाकू मोहर सिंह के गिरोह को तलाश कर रहे हैं। ये सुनकर जब्बर सिंह के दिमाग में बिजली सी कौंधी। ओह, इसका मतलब ये है कि कल रात जिस डाकू गिरोह से मेरी मुठभेड़ हुई थी वो डाकू गिरोह मोहर सिंह का था। उसने तुरंत भाग सिंह से कहा, राजन, मैं बता सकता हूं कि डाकू मोहर सिंह का गिरोह किस ओर गया है। क्या तुम्हें पता है? हाँ राजन, कल रात मेरी उस गिरोह से मुठभेड़ हो गई थी। मैंने एक डाकू को भाले से घायल भी कर दिया था। घायल डाकू के घाव के टपकते हुए खून की बूंदें रेत पर गिरने से रेत पर दूर तक लाल बूंदों की रेखा सी बन गई है। उसी खून की रेखा के सहारे आप डाकुओं के दल तक पहुंच सकते हैं। मेरे ख्याल से घायल डाकू के कारण वे लोग बीच में ही कहीं रुक गए होंगे। ओह, ये तो तुमने बड़ी अच्छी बात बताई बेटा। क्या तुम बता सकते हो कि खून की बूंदों की रेखा कहाँ से प्रारंभ हुई है? इस कहानी को यहीं खत्म करते हैं। इसके आगे कहानी पढ़ेंगे इसके पार्ट टू में। तो मिलते हैं इसके दूसरे पार्ट में, तब तक के लिए बाय। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना। चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना और जहां इस वीडियो की जरूरत हो वहां इसे शेयर जरूर कर देना। Thanks for watching my videos.